तो फिर चलिए आज बनाते हैं pakode wali kadhi. तो उसके लिए हमें चाहिए छाछ। इसको ताक भी कहते हैं या आप दही को पानी में मिलाकर उसे भी आप छाछ बना सकते हैं। और कुछ हरी मिर्च, कुछ कटा हुआ लहसुन, कुछ करी पत्ता, कुछ हींग। और अब हम एक बाउल में बेसन लेंगे। तो बेसन हमें कम से कम चार चम्मच करीब लेना है। तो इस तरह से हम बेसन को एक बाउल में ले लेंगे और इस बेसन को हमें एक चम्मच की सहायता से या इस तरह से कुछ भी हो जिससे कि उसमें लम्स ना रहे, ऐसा हमें मिलाना है। और इसे हम इस छाछ को इसमें डालते हुए अच्छे से मिलाना है। तो मेरी जो ये बाउल है ये थोड़ा घूम रहा है, तो इसको मैं क्या करती हूँ कि इसके नीचे मैं कपड़ा बिछा देती हूँ ताकि ये घूमे नहीं, क्योंकि मैं एक हाथ से कर रही हूँ ना, इसीलिए। तो देखिए मैंने अब कपड़ा बिछा दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। तो इस छाछ थोड़ा करते हुए इस तरह से मिलाएंगे ताकि इसके अंदर कोई गुठली या लम्स बिल्कुल ना रहे। तो आप भी अपने हिसाब से चाहे तो हाथों से भी मिला सकते हैं, हो जाता है आसानी से। अब जितनी हमने छाछ ली है ना, उतना ही हम पानी इसके अंदर मिला देंगे। पानी तो आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, अपने क्वांटिटी अनुसार जितने लोगों के लिए हम कढ़ी बना रहे हैं उसके हिसाब से भी हम ले सकते हैं। अब हम लेंगे एक भगोना या पतीला या कोई भी ऐसा मोटे तले का बर्तन। अब उसमें हम डालेंगे तेल। तेल बहुत कम लगता है, एक चम्मच करीब हम तेल ले लेते हैं। उसको गर्म करेंगे, उसमें हम डालेंगे मेथी का दाना और राई। राई को डालने के बाद अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हम लहसुन डालेंगे, उसके बाद हम करी पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे और इसको थोड़ी देर होने देंगे और उसमें हम हरी मिर्च को मिला देंगे। और अब डालिए थोड़ा सा हींग। हींग को हमें थोड़ा सा बाद में डालना है क्योंकि तेल गर्म होता है ना, तो हींग जलने का डर रहता है। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। जी हाँ, अब Punjabi की कढ़ी जो होती है, थोड़ी सी मेथी, जो कसूरी मेथी होती है उसका स्वाद उसमें होता है, इसीलिए हम उसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसमें हमने जो घोल बना के रखा है ना बेसन और छाछ का, इसको हमें इसके अंदर जो हम ये देखिए पहले उसको मिला लीजिएगा, क्योंकि हमने बहुत देर से बना के रखा है तो वो जो नीचे है ना सारा इकट्ठा हो जाता है बेसन। तो इस तरह से उसको अच्छे से मिला लेंगे। अब मिलाने के बाद और फिर हम हमारे छोके में डाल देंगे इसी तरह से। अब इसको हम मिला लेते हैं।
अब इसको चम्मच की सहायता से चलाएंगे और गैस की फ्लेम को हम फुल कर देंगे, बढ़ा देंगे जब तक ये एक उबाल ना आ जाए, इस तरह से। अब बीच बीच में धीरे धीरे आप चलाते रहिएगा। अब अगर आपको लगे कि इसमें और पानी की आवश्यकता है तो जिस तरह से मैंने लिया है इस तरह से आप भी पानी को ले सकते हैं। पानी आप अपनी क्वांटिटी के अनुसार डाल सकते हैं। वैसे हमारी कढ़ी अभी उबलेगी ना तो ये जितनी है उससे आधी हो जाएगी। और इसको उबालने के लिए कम से कम तीस मिनट तो दे ही दीजिएगा, क्योंकि कढ़ी अगर अच्छे से ना उबले ना तो उसका स्वाद बिल्कुल नहीं आता है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक को लास्ट में डालेंगे। आप चाहे तो कढ़ी उबलने के बाद भी नमक डाल सकते हैं, उससे आपको उसका अंदाज़ा अच्छे से हो जाएगा। मैंने अभी इसी वक्त ही डाल दिया है। अब हम इसे उबलने के लिए रखेंगे। तो देखिए इसमें अब धीरे धीरे उबाल आने लगा है। गैस की फ्लेम बड़ी हो ना तो बहुत जल्दी उबाल आने लग जाता है, लेकिन उसको छोड़ के कहीं नहीं जाना, क्योंकि अगर आप छोड़ के चले गए ना तो ये उफन के हमारे गैस के ऊपर गिर सकती है। तो इसको ध्यान रखना है कि जब तक ये उबल ना जाए तब तक आपको इसको चलाते रहना है, धीरे धीरे बीच बीच में चलाते रहना। देखिए अब हमारी कढ़ी उबल चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे इस तरह से। अब इस इस टाइम पे हमने गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है। अब इसको क्या करेंगे, हम एक कटोरी को इस तरह से कढ़ी के अंदर डाल देंगे, ताकि इसको है ना बार बार देखने की आप ज़रूरत नहीं। और गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। और अब ये कढ़ी उबलेगी और नीचे भी नहीं गिरेगी। और अब चलिए हम बनाते हैं पकौड़े। तो पकौड़े बनाने के लिए वही बाउल ले लेंगे और उसमें हम कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो ये मैंने आधे कटोरी कटा हुआ प्याज ले लिया है। उसमें एक मिर्ची को कट करके ले लिया है। आप चाहे तो मिर्ची को ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, बिल्कुल ऐसे ही, और थोड़ा सा बिल्कुल एक पिंच हल्दी और एक पिंच थोड़ा सा काली लाल मिर्च का पाउडर। और अब हम इस बेसन को उसके अंदर ऐड करेंगे। तो ये हमने बेसन ले लिया है। मुझे ये बेसन कम लग रहा है तो मैं और बेसन लूँगी। आपको अगर लगे कि ठीक है, मतलब आप कैसे क्या होता है ना कि हम कढ़ी के साथ भी पकौड़े खाते हैं और वैसे भी हम खा लेते हैं, तो थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में अब बच्चे हैं घर में तो थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी बनानी पड़ती है, तो उस हिसाब से आप बना सकते हैं या आप चाहे तो थोड़े से भी बना सकते हैं सिर्फ कढ़ी के लिए। तो मुझे थोड़ी ज़्यादा बनाना था इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा बढ़ा लिया है। अब उसमें हम हींग डालेंगे। हींग से क्या होता है ना कि इससे पाचन तंत्र भी अच्छा होता है और कढ़ी जो पकौड़े हैं वो भी अच्छे से पक मतलब पचने में सहायक होता है। अब उसमें डालेंगे बहुत सारा धनिया। अब धनिया को अच्छे से डालिएगा क्योंकि धनिया का स्वाद इसके अंदर बहुत अच्छे से आता है।
आप चाहे तो इन पकौड़ों के अंदर भी थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर सकते हैं। तो कढ़ी के अंदर तो हमने ऐड की है, लेकिन पकौड़े में भी करते हैं। अगर आप चाहे तो आपका स्वाद अच्छा लगे तो आप कर सकते हैं। मुझे नहीं लगा अच्छा तो मैंने नहीं किया है ऐड, आप चाहो तो कर सकते हैं। तो इस तरह अब इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। अब मैंने और बेसन को ऐड कर लिया है और इसमें हम थोड़ा सा मीठा सोडा, हमारा एकदम एक पिंच करीब या एक चौथाई चम्मच आप समझ लीजिए, उस हिसाब से हमें ये मीठा सोडा ऐड करना है। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसे गाढ़ा घोल बनाना है। इसे हमें पतला नहीं बनाना है, एकदम गाढ़ा। देखिए इस तरह से कि मतलब ये हाथों से हम जब करेंगे ना, देखिए इस तरह से आना चाहिए। तो ये ज़्यादा पतला ना हो, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से गाढ़ा घोल बनाकर थोड़ी देर के लिए हम साइड में रख देंगे। अब मैंने क्या किया है, अब हमारी जो कढ़ी है वो उबल चुकी है, लेकिन अभी वो थोड़ी कच्ची है, अभी पकी नहीं है। और देखिए ये कटोरी डालने की वजह से हमें क्या है ना, बार बार उसे देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो इस आप इसको एक बार और चलाकर, और जो साइड में जो लगा रहता है ना कढ़ी का उबलने के बाद, तो इस साइड से थोड़े सा हम इसको छुड़ा लेंगे और अच्छे से इसको पकने देंगे। तो ये देखिए साइड से जो रहता है ना कढ़ी में बर्तन में, तो इसको अच्छे से निकाल लीजिए। तो ये एक कढ़ी की मलाई टाइप रहता है, तो उसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से छुड़ा करके और फिर से उसे अच्छे से उबलने के लिए रख दीजिएगा। अब हमारी कढ़ी उबलती रहेगी और एक तरफ हम पकौड़े बनाएंगे। तो थोड़ा सा धनिया मैंने कढ़ी में ऐड कर दिया है। आप चाहे तो कढ़ी में बाद में भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इस टाइम में अब कटा कट कटा हुआ था तो मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम एक तरफ पकौड़े बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने एक ऐसा चौड़ा बर्तन ले लिया है, ये कढ़ाई, और उसमें हमने तेल डाल दिया है गर्म होने के लिए। तो तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, अच्छे से हाई फ्लेम में उसको अच्छे से गर्म कर लीजिए पहले। और एक बार जब गर्म हो जाए ना तो फिर गैस को मीडियम कर दीजिएगा। और पकौड़े निकालने के लिए मैंने एक थाली में पेपर को रख लिया है ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो हो वो पेपर के अंदर आ जाए। अब हम तेल को कैसे चेक करेंगे कि गर्म हो गया है, तो उसके लिए हम थोड़े से ऐसा भजिए को थोड़े से दाना उसमें ऐसे डालेंगे तो ये है ना तुरंत ऊपर आ जाएगा। तो समझ लीजिए कि हमारा तेल गर्म हो चुका है। तो अब हम इसको निकाल करके अब हम पकौड़े बनाएंगे। तो हमारा तेल अब गर्म हो चुका है। तो इस तरह से भी हम पकौड़ों को जो तेल गर्म करते हैं उसे हम इस तरह से चेक कर सकते हैं। अब मैं इसे गैस को कम कर दूँ। तो अब बनाएंगे पकौड़े। तो पकौड़े बनाने के लिए इसी ऐसे हाथों से इसको तोड़ते हुए हम इस तेल के अंदर सावधानी से डालिएगा। अब आपको जिस आकार के चाहिए उस आकार से आप छोटे या बड़े डाल सकते हैं। और जो हमने मीठा सोडा डाला है ना उसकी वजह से ये फूल जाते हैं, तो इसका भी आप ध्यान रखिएगा, उस हिसाब से आप डाल दीजिएगा। तो इस तरह से मैं हाथों से ही तोड़ तोड़ करके इस तरह से एकदम फटाफट डालना है ताकि हमारा तेल गर्म है ना तो उसके अंदर हम ज़्यादा क्वांटिटी में डालेंगे ना तो वो इक्वल हो जाएगा और उससे क्या होगा ना कि हमारे पकौड़े ना अच्छे से पकेंगे। तो सारे एक साथ पकना चाहिए। तो इस तरह से हम फटाफट डालेंगे।
एकदम जल्दी जल्दी डालिएगा। आप चाहे तो चम्मच की सहायता से भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे हाथों से ज़रा ज़्यादा आसान लगता है, एकदम फटाफट हो जाता है। और साइड में एक बर्तन में पानी ले लीजिए, जिससे हमें हाथ धोने में आसानी हो, तो आसानी से हम हाथ भी धो लें। अब इसे हम ऐसे ही अलट पलट के सेकेंगे। अब इनको अच्छे से सेकना है मीडियम आंच पर ही, या आप कम भी कर दीजिए पूरा तो भी चलेगा, क्योंकि ये है ना अंदर तक पकने चाहिए। अगर ये अंदर तक अच्छे से पकेंगे तो हम जब इसको कढ़ी के अंदर ऐड करेंगे ना, तो कढ़ी इनके अंदर तक जानी चाहिए, तभी हमारे पकौड़े वाली कढ़ी सक्सेस है, ये समझिए। अगर पकौड़े अच्छे से नहीं बनेंगे, उसके अंदर कढ़ी नहीं जा पाएगी, तो आप समझ लीजिए कि आपने कोई तो भी गलती की है पकौड़ों के अंदर, जिसकी वजह से हमारी कढ़ी पकौड़ों में नहीं जा पाई। तो इसीलिए पकौड़े बनाते वक्त इस बात का ध्यान ज़रूर रखिए, इसको ये अच्छे से पकना चाहिए। थोड़ा सा टाइम लगता है गाइस, लेकिन अगर किसी चीज़ को अच्छे से खाना है तो उसको प्यार से बनाना पड़ेगा ना, और प्यार से बनाने के लिए टाइम तो लगता ही है। तो आपको मेरी ये recipes कैसी लगती है वह मुझे कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा और कमेंट कीजिएगा। कमेंट करने से क्या होगा ना, मुझे हौसला मिलेगा, और अगर कोई गलती हो गई हो या कोई कमी रह गई हो तो वो भी पता चलेगी। आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अच्छी हो बुरी हो, आपको जैसी मेरी recipe जैसी लगती है आप वो कमेंट में ज़रूर बताइए, उससे मुझे और आगे की recipes को बनाने में आसानी होगी। तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और देखिए इसी तरह से अलट पलट कर कर के हम पकौड़ों को अच्छे से तल लेंगे। तो इस तरह से तलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच छः मिनट लगते हैं, लेकिन पकौड़े अच्छे से तलने चाहिए। तो अब हम इसे अच्छे से तल लेंगे। बिल्कुल मीडियम या हा बिल्कुल कम फ्लेम कर दीजिए, ताकि क्या है ना, शुरू में हमने तो उसको अच्छे से गर्म कर लिया है ऑयल को, और जब ये एक खट्टे इस, इस तरह से पकाते हैं ना मीडियम फ्लेम पे या कम लो फ्लेम पे, तो इसको अच्छे से पकना चाहिए, तभी इनका स्वाद अच्छे से आता है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे, ये हमारे अब रेडी हो चुके हैं। तो देखिए हम इस तरह से निकालेंगे। मैं ये हाथ से कर रही हूँ तो थोड़ी दिक्कत हो रही है, आप दोनों हाथों से कीजिएगा तो फटाफट से निकाल लीजिएगा। तो मैं भी अब निकाल लेती हूँ और आपको बाद में बताती हूँ। तो देखिए मैंने सारे पकौड़े निकाल ले ली। अब हम दूसरा स्टेप इसके अंदर फटाफट से डालेंगे। तो इसी तरह से उसी वैसे ही जैसे हाथों से ही हमें फटाफट फटाफट, मुझे तो हाथों से ही आसान लगता है। आपको कैसे लगता है, आप कैसे बनाते हो पकौड़े, ये मुझे ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो अब हम ये सारे पकौड़े इस तरह से डाल लेंगे।
और ये पकौड़े वाली कढ़ी बनाना बहुत आसान है गाइस। जिस तरह से हम नॉर्मल कढ़ी बनाते हैं ना, उसी तरह से बनाकर और पकौड़े में बिना नहीं, कुछ भी नहीं डाला, जैसे प्याज वगैरह नहीं डाला, सिर्फ बेसन में थोड़ा सा नमक मिर्च डाल के भी घोल के बना लिए ना, तब भी पकौड़े बहुत अच्छे से बनते हैं और पकौड़े वाले का कढ़ी एकदम अच्छे से लगती है। देखिए इस तरह से साइड में मैंने बर्तन रख लिया है पानी का, जिससे मुझे हाथों को धोने में अच्छे से मतलब आसानी हो जाती है और हाथ क्लीन हो जाते हैं। तो बस जैसे हमने पहला स्टेप किया था वैसे ही ये स्टेप करेंगे और इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। तो सारे पकौड़ों को मैं ऐसे ही बना लेती हूँ और फिर आपको बताती हूँ। और एक तरफ हमारी कढ़ी भी अब उबल चुकी है और ये भी अब पक चुकी है। देखिए, और ये जो कटोरी का माप है, जो कटोरी का जो टिप्स है ना, ये बहुत काम की है गाइस। अगर आप दूध भी उबाल रहे हो तब भी अगर उसके अंदर कोई इस तरह से कटोरी या चम्मच डाल देंगे ना, तो दूध भी हमारा उबल कर नीचे नहीं गिरता है। हम जैसे कभी-कभी भूल जाते हैं ना डालकर रख कर, तो उस टाइम पे अगर आप कोई कटोरी या चम्मच उसके अंदर डाल देंगे ना, तो दूध हो चाहे फिर वो कढ़ी हो या कोई चीज़ हो, तो ऐसे उबल के नीचे नहीं गिरेगी। तो ये बहुत काम की टिप्स है, याद रखिएगा और यूज़ कीजिएगा। और आपको अच्छी लगी तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अब हम सारे पकौड़े इसी तरह से बना लेंगे। अब इन सबको मैं इस तरह से निकाल लेती हूँ। देखिए हमारे सारे पकौड़े अब बनकर रेडी है। लग रहे हैं ना मस्त। हाँ, अब इसे हम एक अलग बाउल में या बर्तन में निकाल लेंगे। अब मैं तो आपको एक हाथ से तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए देखिए इसमें क्रंचीपन भी है और सॉफ्टनेस भी है। ये पकौड़े कढ़ी के अंदर ऐसे ही गरम-गरम ही डालना है, एकदम गरम कढ़ी के अंदर ही हमें पकौड़े डालना है। उससे क्या होगा ना, पकौड़े में कढ़ी का जो स्वाद है वो अच्छे से आएगा। तो देखिए जब मैं इस तरह से सर्व करूँगी तो एक बर्तन में इसमें निकाल लेती हूँ। तो अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, पहले पकौड़ों को डालेंगे। तो थोड़े से पकौड़े मैं इसके अंदर डाल लेती हूँ और इसके अंदर फिर ऊपर से हम कढ़ी को डालेंगे और धीरे धीरे फिर जो ये पकौड़े हैं ना, कढ़ी को ऑब्जर्व करेंगे। तो ये ना कढ़ी पकौड़ों के अंदर तक अच्छे से मिल जानी चाहिए, तभी कढ़ी पकौड़ों का स्वाद आता है गाइस। तो इस तरह से मैं अब इसको पकौड़ों के ऊपर कढ़ी को डाल लेती हूँ। देखिए ये लेकिन फिर भी नीचे नहीं बैठे हैं, ऊपर ही आए हैं। अब थोड़ा सा हरे धनिया से गार्निश करेंगे। तो कुछ मैंने इस तरह से आपको दिखाए हैं। साइड में भी हम पकौड़े रख लिए हैं खाने के लिए। और देखिए हमारी कैसे लगी। अब मैं आपको कटोरी में दिखाती हूँ। देखिए हम चम्मच की सहायता से इसे तोड़ रहे हैं और देखिए इसके अंदर तक कढ़ी गई है। अब मैंने इसे kadhi chawal के साथ में सर्व की है, तो आप चाहे तो जैसा आपको खाना हो वैसे भी आप खा सकते हैं। तो मैंने इसको चावल के साथ सर्व किया है। तो आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरी ऐसी ही आसान recipes को आगे भी देखते रहिए। तो देखिए मस्त लग रही है ना हमारी कढ़ी। आप यकीन मानिए ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। तो आप कब बना रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसी तरह के आसान वीडियो देखते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।